My dear friends, Maharshi Valmiki द्वारा लिखित रामायण की कथा में आप लोगों का स्वागत है। ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे YouTube चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए अब हम शुरू करते हैं। रामकीर्ति के संदर्भ में स्वामी सत्यानंद पुरी के विचार। यहाँ ये उल्लेखनीय है कि मुखौटे से संबंधित पहला साहित्य अयोध्या तेरह सौ उनचास एक छः चार सात ई के समय का है, किंतु बहुत से रामायणी या नाटकों के समान इनके कथानक भी रामायण की कुछ एकाकी घटनाओं पर निर्भर होते थे और उनमें कोई निरंतरता भी नहीं होती थी, जैसे कि राजा राम द्वितीय के बाद वाले मुखौटों में हम पाते हैं। थोनबुरी के राजा, जो राजा राम प्रथम के एकदम पूर्ववर्ती थे, ने भी रामायण की कुछ घटनाओं को पद्य रूप में लिखने का प्रयास किया, जो अब भी विद्यमान। लेकिन मुखौटों का मंचन शुरू होने से बहुत पहले एक विशेष प्रकार का नाटक प्रचलित था। थाई भाषा में उसे हनांग कहा जाता था, जिसका अर्थ होता था खाल अथवा त्वचा, जिसमें सभी रामायणी या आकृतियां खाल काटकर बनाई जाती थीं। उनको विशिष्ट पात्र के रंग के अनुरूप रंग दिया जाता था, क्योंकि प्रत्येक रामायणीय पात्र का अपना एक विशेष रंग होता था, जैसे राम का हरा रंग, लक्ष्मण का सुनहरा रंग आदि। और वे मंच पर नाटक करते थे। वे बहुत कुछ कठपुतलियों के समान हुआ करते थे, किंतु उन पर नियंत्रण डोरी के स्थान पर हाथ से किया जाता था। इनांग प्रायः रात में होने वाले उत्सवों में खेले जाते थे, लेकिन अब उनका समय लगभग समाप्त हो चुका है और खाल की इस प्रकार की आकृतियां थाई कला की दुर्लभ वस्तु के रूप में संग्रहालयों में शरणागत हो चुकी है। ये बात भी ध्यान में रखनी चाहिए कि थाईलैंड में हनांग जावा से आया था और संस्कृत के छाया नाटक का रूपांतर है। इनके अतिरिक्त हम रामायण का प्रभाव पूर्ण रूप से ललित कलाओं में देख सकते हैं। उनमें एमराल्ड बुद्ध के मंदिर की दीवारों पर बनाई गई रामायण पर आधारित चित्रकारी उल्लेखनीय है। इस श्रृंखला में लगभग 200 चित्र है जो राजा राम प्रथम के समय के हैं। रामायण या आकृतियों पंखों, तकियों आदि पर भी काढ़ दी जाती हैं और नीलो धातु की वस्तुओं पर उन्हें उत्कीर्ण किया जाता है, जैसे पेटियों के सिर, सिगरेट।
के डिब्बे आदि। वास्तव में हम कह सकते हैं कि राम के महान यश के चारों ओर ललित कलाओं का विशेष प्रचलन शुरू हो गया है, जिन्हें हम निश्चित तौर पर थाई ललित कलाओं की रामायणीय पद्धति से नामित कर सकते हैं। इस बात से कोई भी इनकार नहीं कर सकता कि रामकीर्ति के बिना और अपनी संस्कृति के विभिन्न क्षेत्रों में इसके अनेक प्रकार के योगदानों के बिना थाईलैंड बहुत कुछ अपनी पारंपरिक महत्ता खो देगा। रामकीर्ति ने आकृतियों और मुहावरों, विचारों और प्रेरणाओं से उसे अविरत प्रवाह प्रदान किया है और अपनी काव्यात्मक व्याख्या के कल्पना प्रधान आकर्षण से यह आज के समय में भी प्रशिक्षित तथा अप्रशिक्षित सभी को एक समान बांधे हुए है, जबकि पूर्व का गौरव पश्चिम की चकाचौंध के सामने धीरे धीरे धुंधला पड़ता जा रहा है। जैसी राम की महानता है, उसका विस्तृत वर्णन है, किंतु ये रामायण से कभी भी प्रत्यक्षतः प्रभावित नहीं हुई। रामकीर्ति अपने कलेवर में उत्तरी भारत से मलाया तक के बहुत से देशों के प्रसिद्ध रामायणीय कहानी किस्सों को समाये हुए है। इससे निस्संदेह ये पता चलता है कि जिस मार्ग से राम की कहानी ने थाईलैंड में प्रवेश किया, वह बहुत से अलग अलग देशों से होकर गुजरता है। हालांकि जहां तक इसके कथानक का संबंध है, ये रामायण की प्रमुख कहानी से पूर्णतया मेल खाता है। फिर भी इसका विवरण अपने मूल से इतना अलग हो जाता है कि हम उसको पूरी तरह मुला देते हैं और इस कारण हम ये सोचने लगते हैं कि हम राम का पूरी तरह से एक बिल्कुल अलग वृतांत पढ़ रहे हैं। संस्कृत रामायण वाल्मीकि के नारद से प्रश्न पूछने से प्रारंभ होती है। उससे भिन्न रामकीर्ति नारायण के तीसरे अवतार को अपना प्रारंभिक विषय बनाती है। इससे रामकीर्ति के मूल का श्रेय पुरानी पुस्तक नारायणा सिप्पांग नारायण के दस अवतार को जाता है, जिसके अनुसार नारायण के दस अवतारों का क्रम इस प्रकार है। एक वराह, दो कच्छप, तीन मत्स्य, चार नैसे को मारने के लिए भैंसा, पाँच त्रिपुरम से शिवलिंग को लुभाने के लिए तपस्वी, छह हिरण्यपकासुर को मारने के लिए सिंह नरसिंह, सात तबन नामक राक्षस को धोखा देने के लिए कुबड़ा वामन, आठ कृष्ण, नौ अप्सरा अध्याय चार में दस राम। दूसरी रोचक विशेषता यह है कि जहां रामायण के सभी रूपांतरों में राम अथवा नारायण को सभी देवताओं में सर्वोच्च स्थान प्राप्त है, वहीं हम रामकीर्ति में उनकी स्थिति देवताओं में सर्वोच्च ईश्वर के अधीन पाते हैं।
हम इस पर भी संक्षेप में विचार विमर्श करना उचित समझते हैं कि रामकीर्ति में जो रामायणीय नाम है, वे मूल रामायण से किस तरह से भिन्न हैं। पुस्तक का ध्यानपूर्वक अवलोकन प्रमाणित करेगा कि व्यक्तियों और स्थानों के नामों के संदर्भ में तीन विभिन्न प्रकार की व्यवस्थाएँ देखी जा सकती है। पहली, कुछ नाम तो पूर्ण रूप से वैसे ही लिए गए हैं जैसे राम, हनुमान आदि। दूसरी, कुछ नाम मूल से पूर्णत भिन्न है जैसे मंथरा का नाम कुक्की, जो निश्चित रूप से संस्कृत शब्द कुब्जी का विकृत रूप है। और तीसरी, ये कुछ रूपांतर के साथ है जैसे शत्रुघ्न का नाम शत्रुद, कुबेर का नाम कुपेरन। इस प्रकार के परिवर्तनों और रूपांतरणों का श्रेय भाषा की ध्वन्यात्मक विशिष्टताओं को दिया जा सकता है। कभी कभी दो वर्षों के मध्य में आने वाले अ को पहले वर्ण को दूसरे वर्ण से मिलाने के क्रम में लुप्त कर दिया गया है, जबकि शब्द का अंतिम अ प्रायः मौन कर दिया गया है, जैसे कि हम प्राय बंगाली भाषा में देखते हैं। इसलिए गरुड़ का उच्चारण खुद है। इसके अतिरिक्त मौलिक रूप से अल्पभाषी भाषा होने के साथ साथ शब्द के सही वर्णविन्यास के स्थान पर शब्द की ध्वनि से चिपक जाने की प्रवृत्ति के कारण हम प्रायः अल्प उच्चारण के साथ शब्द का परिवर्तित रूप पाते हैं। लक्ष्मण लक्षण लिखा जाता है, जो थाई भाषा में सामान्य शब्द है। इसमें पहले अक्षर की ध्वनि को बनाए रख बाकी ध्वनियों को समाप्त करते हुए इसका उच्चारण लाक किया जाता है। थाई भाषा की एक अन्य विशिष्टता यह है कि इसमें एक वर्ग के तीसरे और चौथे वर्णों का उच्चारण एक ही तरह से किया जाता है, जिसकी ध्वनि संस्कृत के दूसरे वर्ण के समान होती है। इस प्रकार ग, घ का उच्चारण संस्कृत के ख की तरह होता है। ये रामायणीय नामों में बदली हुई ध्वनि के कारणों में से एक माना जा सकता है। इसलिए हम पाते हैं कि शब्द भरत का उच्चारण फॉट होता है और भरत लिखा जाता है। संयोग से ये देखा जा सकता है कि अ का अल्प उच्चारण होता है, जैसे डिट्टो में ओ। लेकिन फिर भी कुछ परिवर्तित और रूपांतरित नाम ऐसे हैं जो भाषा की ध्वन्यात्मक विशिष्टताओं को पूरा नहीं करते, और ये ये नाम हैं जो हमें रामायण के थाई रूपांतर के उद्गम के बहुत नज़दीक ले जाते हैं, क्योंकि ये निश्चित रूप से रामकीर्ति के कलेवर में छोटे हुए विभिन्न प्रभावों को दर्शाते हैं।
उदाहरण के लिए कुपेरन नाम पर विचार किया जा सकता है। यद्यपि बहुत सी थाई रचनाओं में हम प्रायः संस्कृत शब्द कुबेर पाते हैं, जबकि रामकीर्ति में धन के स्वामी का नाम हमेशा कुपेरन ही रहा है, जो कुबेर के लिए तमिल शब्द है और इसलिए तमिल प्रभाव को भी इसमें सरलता से पहचाना जा सकता है। रामकीर्ति में वर्णित रामायण या नामों का संपूर्ण अध्ययन निस्संदेह राम की कीर्ति के थाई रूप के उद्गम तक पहुंचाने में उपयोगी सिद्ध होगा। लेकिन यह इतना अधिक विस्तृत है कि इसे प्राकथन की कुछ पंक्तियों में नहीं लिखा जा सकता, इसलिए यहाँ हम इस विषय पर पूर्ण विवेचन नहीं कर रहे हैं। इससे हमारा आशय है कि इसे एक अलग पुस्तक में और एक उचित समय पर करना होगा, जब हमारे पाठकों को थाई रूपांतर के विषय में यथेष्ट बोध हो जाएगा। इसलिए इस पुस्तक का एकमात्र उद्देश्य ये ध्यान में रखा गया है कि रामकीर्ति का स्पष्ट रूप, इसकी विशेषताओं में किसी प्रकार की काट छांट किए बिना अपने पाठकों तक पहुंच सके, ताकि यह इन सभी अतिरिक्त दंतकथाओं के उद्गम स्थान तक पहुंचाने में हमारा मार्गदर्शन कर सके। दोस्तों, प्रथम भाग यहीं पर खत्म होता है। अब हम दूसरा भाग शुरू करेंगे। धन्यवाद। Thanks for watching my video. कृपया मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब और एक लाइक करके मेरा सपोर्ट कीजिए। जय श्री राम।